गुद मॉर्निंग अल्टोस, सर्को नमस्कार, आज कह टोपिक उन्डों के लेकर क्यार है, उसमें यह है कि यहां पर है, हुआई अल्टोस, हम अल्टोस क्यों करें? तो किसी के बारे में हम लोग आज डिटेल में जा नहीं है, क्योंकि आज बहुँ सा लोग को प्रोब्लम आता है, मार्केट में लोग आते हैं, कभी प्लान बताते हैं, कभी प्रोड़क के बारे में बताते हैं, विशेस गाराई में वो जा नहीं पाते हैं, यह आखिर अल्ट दुनिया में जतना भी आद्मी है, सब आद्मी को आप Altos का प्लान बता सकते हैं, Proud के साथ बता सकते हैं, यह कितनी बड़ी कमपणी में काम करते हैं, और कितना बड़ा मिलेगर के हम चल रहे हैं, और अल्टोस से हम पूरे विश्व के लोग को कैसे स्वस्त कर सकते हैं अगर इसका प्लान को लोग समझे इसके प्रोड़क्ट के बारे में लोग जानकारी ले और इसका प्रोड़क्ट के बारे में ये जान ले कि कैसे कैसे काम करता है और ये प्रोड़क्ट किस धाम से किस व प्लान पर समय बहुत कम है, तो हम चलते हैं कि आखिर अल्डोस की जरुवत क्यों है, आज दुनिया में हर व्यक्ति को स्वास्त का जरुवत है और धान का जरुवत है, इसको हो कर सकते हैं हेल्थ और बेल्थ हर व्यक्ति को, दुनिया में कोई भी व्यक्ति हो, उसको दो चीज़ का जरुवत है, हर हाल में होता है, पहला स्वास्त का जरुवत है और दुसरा पैसे की जरुवत है, आज के समय में क्या हो रहा है कि बहुत सार लोगों को पास बहुत सारा पैसा होता है, बहुत सार लोगो के पास अच्छा स्वास्त नहीं है, तो हम कैसे अल्टोस से अच्छा स्वास्त पहले ले सकते हैं और उसके बाद हम यतना चाहें उतना पैसा कम से कम समय में पास सकते हैं, और इससे मेरा इंकम आ सकता है। चलिए तो हम लोग आते हैं कुछ गारा भिसे में कि आखिर आज कैसे हम अल्टोस को से हम बहुत सा चीज हम प्राप्त कर सकते हैं तो हम लोग आते हैं पर चलिए सबसे पहला चीज हम आते हैं कि आज लोग बीमार क्यों है आज बीमार होने का कुछ रीजन है पहला सेल दूसरा और और तीसरा तीसरा तीसू बहुत सारे तीसू मिल करके और और का निर्मान करते हैं पलस में जब बहुत सारे ओगन होते हैं तो सिस्टम का निर्मान होता है बराबर बोडी यही हमारे स्वास्त का सरीर के लिए डॉक्टरी का काम कर सकता है यहीत बिस है जितना खेच के ले जा है उतना बड़ा है और अगर इसको जितना सोट में समय है बहुत लंबा में हम जा नहीं सकते हैं क्योंकि समय उतना है नहीं हम लोग यहां सिधा आते हैं कि आखिर शरीर बीमार क्यों हो रहा है और डोस का जरुवत क्यों हो तो हम लोग यहां पर आते हैं सबसे पहला कि सब लोग जानते हैं कि सरीर का जो सबसे छोटा ही काई होता है उसका नाम होता है सेव जिसको हिंदी में हम लोग कोशिका कहते हैं उत्तक, अंग, रण्यानी और शरीर तो हमको पता है कि अगर भोटी को ठीक रखना है तो सिस्टम ठीक रखना होगा सिस्टम क्या जो हमारे हाँख पर अंग क्या है जो आँख हमारे आँख हो गया आँख वह गया हमारे सरीर में छोटा-छोटा और जो छोटा हाँणी पार का यहांख का आँणी और टीस्टू उसके बाद यह टीसू जो और इसके बाद सबसे छोटा जो होता है उसका नाम होता है सेल जिसको हम लोग कोशिका बुनते हैं। जैसे थीक रहेगा तो पता चलता है कि सेल भोजन इसको भोजन चाहिए यह भोजन से ठीक होताता कि तो क्या हम लोग भोजन नहीं के रहे हैं इसको चाहिए तो इसको भोजन चाहिए dota ए पहला ऑकसीजन दूसरा nutrition दूसरा nutrition तो अगर हम oxygen लेते हैं, हम reduction लेते हैं, तो आज भी हमारा सरीर 120-130 साल जिवित रह सकता है. लेकिन आप बात आता है कि आखिर हम क्या oxygen नहीं ले रहे हैं, अगर oxygen नहीं ले रहे हैं, तो जिवित कैसे हैं? तो आप यहां पर इसको समझने का चीज है, कि oxygen जो हम आगे ले रहे हैं, हमारे हम motor चल रहा है, गाली चल रहा है, बहुत साड़े कल कर खाने चल रहे हैं, अभी लॉगडाउन का स्कीती चल रहा है, अभी का जो मौसम है, आज लॉगडाउन का पहले का जो मौसम है, दोनों मे आज से पहले जब गर्मी होता था, तो इस समय लोग बहुत गर्मी से पागण हो जाते थे, और आज का मौसम में देखिए, हलका-फलका ठंडा टाइप का लगता है, यह मौसम एक दम 100% चेंज हो चुका है, आसमान का रंग निला हो चुका है, जो औरिजिनल आसर हुआ कि बहुत सा काल का खाना बंद है, बहुत सा गाड़ी मोटर बंद है, बहुत सा पर्दूसन का चीज बंद है, तो पर्दूसन जैसे ही कम है, तो इस से आता है कि हमारे ऑक्सिजन में 300 से ज़्यादा जरीदा गैस मिला हुआ है, तो जब हम ऑक्सिजन दीन में दे तो उसमें ऑक्सिजन के साथ साथ बहुत सारे जरीला गईस भी जाता है, तो यह जो ऑक्सिजन है, हमको सुध लेना परेगा, और यह जो ऑक्सिजन है, तीन से पांच वजे की बीच एहन, सुम्ह में, अगर बहुत सा लोग का आदत है, कि साथ से आप मुझे जाड़ते ही हैं तो उनके साथ गड़बड हो रहा है, अब आते हैं दूसरा मैटर, कि निट्रिसियन का क्या जरूमत है, निट्रिसियन में कौन कौन सा, बहुन सा लोग को यही पता नहीं है, कि हमको खाना क्या है, हम बहुत अच्छा बाइक ले आए, बहुत अच्छा काल ले आए, और हम उसमें अगर ओरिजनल पेट्रॉल नहीं डालेंगे, अगर मिलाप्टी डालेंगे, तो यह तो उत्ता हैं कि हंडेर परसेंट आपको आने वाला समय में, आपका जो गाड़ी 20 साल चलने वाला, 10 साल चलने वाला, 5 साल चलने वाला, वो साल दो साल जाते जाते उसका हिस्तित देमेज होगा, उसी धांग से हम लोग का सरीर है, हम लोग का सरीर में मुट्रिसियन चाहिए, मुट्रिसियन क्या चाहिए, पोस्टिक्ता चाहिए, कि धांग का पोस्टिक्ता हमारे सरी में दो भोजन का जर्बोत होता है पहला भोजन का जर्बोत होता है उसका नाम है एसीड जिसको हम लोग कहते हैं अम्ल और दूसरा भोजन जिसको हम एलकलाइन कहते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं हिंदी में छार ये दो तरह का भोजन लेकिन बहुत सा लोग को ये पता बताना है बताना परेगा कि आखिर alkaline क्या है और acid क्या है कि धंका भोजत अंगर में आता है कि धंका भोजत छार में आता है और समसे बड़ी बात कि कि इतना मात्रा में चाहिए 20% हमारे सरीर में चाहिए और 20% अंग चाहिए क्योंकि अंग हमारे सरीर में एड़ोमेटिक बलता है और चार हम लोग को व्यवस्था करके देना पड़ता है तो अब हम यहां पर आते हैं कि अखी यह भोजन कौन सब भोजन इसमें आता है लोग को पता नहीं है आज जाने अंजाने में बहुत साचे वो गवरवट जीर खाते जा रहा है तो आज हम लोग अर्टोस के बादें से यह बताएंगे कि कैसे आप कैसे आप यहां पर स्वस संसार का जितना भी पका हुआ भोजन है वो सब अम्ल में आता है आपका दूद, दही, भी, मक्षम, समोसा, चाह, पनीद, जोग, सब कुछ यह सब भोजन हमारा प्रकिर्टिक रूप में आता है तो आज हम आज हम जानना चाहिए कि अब अम इलकलाइन भोजन कौन सा है तो इसमें आता है पहला पहला जो आता है संसार में जितना भी फल है कच्चा हो पका हो वो सब फल जो होता है दूसरा में आता है आपका जितना भी मसाला है जितना भी आपका मसाला है वो भोजन आपके आता है तीस्तरा में आपका जो आसता है वो आपका सबजी जितने भी हरे सबजी है जितना भी सबजी चोठा नमबर में आता है आपका कुछ सूखा फल पच्मा में जो सबसे दमदार सबसे ज़्यादा अभी के समय में जो खाद पदार्थ से बहुत जो अभी फटलाजर से बहुत दूर है उसका सबसे बहुत बढ़ाता है उसका नाम आता है जड़ी पूटी यह अभी के समय में सबसे ज़्यादा दमदार प्रोड़क्ट के रूप में आता है जिसको अगर हम आज जड़ी पूटी का परियोग करें तो आने वाले समय में हम बहुत स्वस्त रह सकते हैं लेकि इसमें भी मात्रा आता है किसमें कितना मात्रा किसमें कितना मात्रा तो आ बहुत अच्छा उन्हें से 81 से प्रोड़क्ट बना रहे हैं और हम लोग के बीच में ला रहे हैं इनका जो सबसे पएदे थाइंस देना है जो हमारे कंपनी का सेमडी सर हैं उनका नाम मिनिस्टर अस्वानि कुमार गुपता है उनके लिए उनको हम लोग ठाइंस बोलते हैं वो सौ साल, दोसो साल, पांसो साल, हजार साल दिये क्यों क्योंकि वो आज एक ऐसे भीजन को ले करके चाव रहे हैं उनको सतसत नमन, सतसत प्रणाम और उसके ब जो हमारे कमपनी का मैनेजिम डारेक्टर हैं, विजनोस डारेक्टर हैं और हम लोग को इतना अच्छा पलान लाके दिये हैं तो अब आते हम लोग जड़ी पूटी, जड़ी पूटी ये पाथ चिन है जो हमाने सरील में 80% चाहिए लेकिन हम लोग आज दो तरह का थाली हमा आज क्या खाते हैं भात और दार, यानि हमारे थाली में जो भी आ रहा है इधार आधा में भात, चावल और रोटी, थोड़ा सा में सब्जी, थोड़ा सा में दाल, आलू कहीं लवग चीज होता है और जितना भी होता है वो पका हुआ अनाज होता है तो जब अगर हम ये खाईए तो क्या होगा कि हमारे सरीर में हम ज्यादा ज्यादा आम ले रहे हैं तो चार बनने का परकिया कम होगा तो हमको यूज क्या करना होगा आधा दाल आधा में सबजी और छोटा सा रोटी छोटा सा चावल थोड़ा थोड़ा सा हमको लेना होगा और उसके बार चट्नी वगेरा सालात वगेरा का परियोग हमको ज्यादा ज्यादा करना होगा लेकिन अब बात यहां पर आ रहा है कि इसमें अगर हम जाते हैं विटेर में तो पता चलेगा कि एहां पर एक आदमी का सुबा साम का खर्च पांच सो रुपया से उपर का जाता ह अगर हमारे घर में पांच सो पांच सो रुपया से खाने में खर्च होता है तो आप हम यह सारा चीज आप सोच रहे होंगे कि यह सारा चीज हम को बता रहे हैं यह सारा चीज लिए पता रहे हैं कि जब तक डिटेल आपको बताएंगे नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कि आखिर अल्टोस का जरुवत क्यों है कैसे हम 75,000 को 10,000 में कनवर्ट कर सकते हैं और आने वला समय में 120 साल अभी भी हम जी सकते हैं तो इसी चीज को हमको संखाने के लिए हमको थोड़ा डिटेल में जाना पर रहा है तो इसको थोड़ा धन से हम फिर से संखेंगे और यह जो हम थाली है दूसरा धन का थाली जो हम लोग देवी आज लगवन लगवन पंचानवे परसेंट लोग के पास आ रहा है इसका रिजन क्या है करन क्या है कि हम लोग के पास पैसे का भाव सिर्फ हम लोग बेट भरने के उपन लगए हैं स्वास्त के लिए क्या चाहिए हम जानने का भी कोशिश नहीं करते हैं और रिजन का वज़य है कि आज से कुछ साल पहले लोग 100 साल जीते थे उसके बाद 80 आ गया उसके बाद 70 अभी आउस्तन जो है 50-60 का आउस्तन चलता है और बहुत सारे लोग जैसे आज ही का एक ख़बर है कि बहुत बड़ा विनेता रिशी कपूर जो थे 67 साल में उनका मिर्टू हो गया आज बड़ा बड़े आदमी जो बड़े बड़े सिनेग्रेटी होंके पास कोई जी का कमी नहीं है लेकिन फिर भी कहीं में कहीं हम लोग इस तरह के समाज में रहते हैं कि जाने अं जाने में हम पोग जीत हाना पर जाता है पीना पर जाता है जिसके कारण हमारा हेल ताज ग झाल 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 झाल